Hi guys, welcome back to the channel the coders T V. तो आज की जो वो आज की जो वीडियो हमारी होने वाली है वो होने वाली है हमारी method signature के ऊपर। तो बेसिकली method signature होता क्या है हम उसको समझेंगे। और ये method signature वाली जो बात है वो हमने हमारी जो पुरानी वीडियोज़ हैं हमने उसमें भी कवर किया था कि method signature होता क्या है। और method signature वाली जो ये जो कॉन्सेप्ट हमने ये मल्टीपल inheritance में भी देखा था कि सेम क्लास के अंदर method signa same method signature के दो मेथड्स नहीं रह सकते हैं। मतलब सेम क्लास के अंदर दो मेथड्स जिनका method signature सेम है वो नहीं रह सकते हैं। तो उसको method signature को एक बार आज हम फिर से समझेंगे और समझेंगे कि ऐसा क्यों होता है कि सेम क्लास के अंदर same method same method signature के दो मेथड्स नहीं रह सकते हैं। तो method signature की अगर बात करें तो method signature हमारा in Java method signature consist of name of the method followed by the arguments. अब अगर बात करें method signature होता क्या है तो सबसे पहले ये देखते हैं। Let suppose जैसे हमारी मम्मी होती हैं, ठीक है, और मान लो फॉर एग्जांपल एक घर के अंदर मान लो एक घर के अंदर एक घर के अंदर फॉर एग्जांपल दो बच्चे रहते हैं, ठीक है, एक घर के अंदर दो बच्चे रहते हैं और और इन बच्चों का नाम, इन बच्चों का name, height, weight, colour, everything सब कुछ सेम है, ठीक है। नेम, हाइट, वेट, कलर सब कुछ सेम है, ठीक है। तो इस घर के अंदर जब दो बच्चे रहते हैं उनका name, height, weight, colour सब कुछ सेम है, तो जब भी इन बच्चों की मम्मी जब भी इन बच्चों की मम्मी अपने दो बेटों को अपने चिल्ड्रंस को बुलाएंगी तो वो कैसे आइडेंटिफाई करेंगी कि हमें कौन से किड को बुलाना है, हमें कौन से बेटे को बुलाना है या फिर हमें कौन से चिल्ड्रन को बुलाना है। तो कुछ ना कुछ आइडेंटिटी, ऐसी डिफरेंट आइडेंटिटी होनी चाहिए इन दोनों के पास जिसके थ्रू मेथड रिजोल्यूशन जिसको बोलते हैं, जिसके थ्रू मेथड रिजोल्यूशन जो है, मेथड कॉल जो है वो रिजॉल्व हो सके। क्या हो सके? मेथड कॉल जो है, ठीक है, मेथड कॉल जो है वो रिजॉल्व हो सके रिजॉल्व हो सके। तो क्या कहने का मतलब क्या है कि इस घर के अंदर दो बच्चे हैं जिनका नेम, हाइट, वेट, कलर दोनों सेम है और उनकी मम्मी जब भी उनको बुलाएंगी तो वो अपने बच्चों को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि हमें कौन से वाले बच्चे को बुलाना है, मतलब ये पहला है और ये दूसरा है। तो कुछ ना कुछ ऐसी डिफरेंट आइडेंटिटी होनी चाहिए इन दोनों के पास जिसके थ्रू मम्मी की जो कॉल है, जो मदर की जो कॉल है यहाँ पर, वो रिजॉल्व हो सके कि हमें किस बच्चे को बुलाना है। तो इसका कहने का मतलब क्या है कि method call should be resolve. तो अगर इसको मैप करें फॉर एग्जांपल अपने अपने कोडिंग में, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या निकलता है, फॉर एग्जांपल हमें हमारे पास let suppose यहाँ पर दो क्लासेज हैं, ठीक है, ए सॉरी यहाँ पर हमारे पास एक क्लास है टेस्ट, ठीक है। अब इस टेस्ट क्लास के अंदर अगर सेम सिग्नेचर के दो मेथड हैं, for example void M one of I N T A और वॉइड एम वन एक और है I N T A, ठीक है। तो अब method signature पहली बात तो होता क्या है, method signature क्या होता है, मेथड का नाम प्लस उसके पैरामीटर्स। ये देखो मेथड का नाम और उसके पैरामीटर्स, ठीक है। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो मेथड का नाम क्या है, मेथड का नाम मेथड नेम एम वन, और मेथड का पैरामीटर जो है, मेथड का जो पैरामीटर है, मेथड पैरामीटर वो क्या है, I N T A. Exactly यही सेम चीज़ जो है वो इस केस में भी है, ठीक है। तो method signature जो है एक क्लास के अंदर अगर सेम होगा तो जब भी जब भी कंपाइलर हमारा चलेगा, लेट सपोज जब भी हमारा कंपाइलर कंपाइल करेगा कोड, जब भी कंपाइलर कोड को कंपाइल करेगा और जब हम किसी मेथड को कॉल कर रहे होंगे, फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर लिखा test t equals to new test, ठीक है, और हमने कॉल किया टी डॉट एम वन और पास करा टेन, ठीक है। तो हमने इस टेस्ट क्लास का यहाँ पर ये देखो ऑब्जेक्ट बनाया और हम टी डॉट एम वन को कॉल कर रहे हैं। तो अब जब हम टी डॉट एम वन को कॉल कर रहे हैं तो ये टी डॉट एम वन कौन से मेथड को कॉल करेगा, ये वाले मेथड को कॉल करेगा कि ये वाले मेथड को कॉल करेगा? वो कंफ्यूज हो जाएगा। कैसे कंफ्यूज हो जाएगा? क्योंकि दोनों मेथड का नाम भी सेम है, मतलब एम वन, और दोनों मेथड्स के पास पैरामीटर्स भी सेम है और उन पैरामीटर्स में क्वांटिटी भी सेम है। क्वांटिटी सेम का मतलब क्या है, इस क्लास के अंदर I N T A जो है वो एक ही, मतलब एक पैरामीटर है, वो भी I N T A type का, और इस मेथड के पास भी I N T A जो है वो भी एग्जैक्टली सेम है, और दोनों मेथड्स के जो पैरामीटर्स हैं उनकी क्वांटिटी भी सेम है। मतलब इस मेथड्स के जो पैरामीटर हैं उसकी क्वांटिटी कितनी है, सिर्फ एक मेथड, एक पैरामीटर है यहाँ पर। वैसे ये वाला जो मेथड है एम वन, इसकी क्वांटिटी कितनी है पैरामीटर्स की, एक, सिर्फ एक है। तो वो कैसे आइडेंटिफाई करेगा यहाँ पर? अब जैसा कि हमने यहाँ पर ऊपर भी बात करी थी, अगर एक घर के अंदर दो बच्चे रहते हैं, उनका name, height, weight, colour exactly same है, तो जब भी उनकी मम्मी उनको कॉल करेंगी तो वो कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि हम किस बच्चे को कॉल कर रहे हैं? कुछ डिफरेंस चीज़, कुछ डिफरेंट चीज़ दोनों के पास होनी चाहिए जिसके थ्रू वो जो मम्मी की कॉल है वो रिजॉल्व हो सके। क्या हो सके? Method call should be resolve. तो यहाँ पर भी वैसे ही java में भी एग्जैक्टली सेम चीज़ हम कह रहे हैं कि एक क्लास के अंदर अगर सेम सिग्नेचर के दो मेथड हैं और वो सेम सिग्नेचर क्या होता है, मेथड का नाम, जैसा हमने यहाँ पर बोला मेथड नेम Method name plus method name plus number number of parameters, ठीक है, number of parameter and types, ये तो इसको बोलते हैं method signature. एक बार यहाँ पर फिर से क्लियर लिख देते हैं ताकि समझ में आए। Method signature क्या होता है, number of parameters, sorry method name सबसे पहले, method name plus types of parameters plus quantity of parameters, ठीक है। अब यहाँ पर देखो दोनों चीज़ें जो हैं गलत हो रही हैं। मेथड नेम जो है, मेथड नेम वो भी एग्जैक्टली सेम है, M one M one, types of parameter वो भी एग्जैक्टली सेम है, I N T A I N T A, और क्वांटिटी ऑफ पैरामीटर यहाँ पर भी इस मेथड के पास एक पैरामीटर है, यहाँ पर भी इस इस मेथड के पास एम वन के पास एक ही पैरामीटर है। तो अब जब जे वी एम जब जब इस ऑब्जेक्ट से यहाँ पर हम कॉल करेंगे तो ये जो टी डॉट एम वन है, जे वी एम इसको कैसे आइडेंटिफाई करेगा कि हमें कौन से मेथड को कॉल करना है। ये जो ऊपर वाला हमारा मेथड बना हुआ है, ठीक है, ये जो ऊपर वाला हमारा मेथड बना हुआ है टी डॉट ये M one I N T A वाला, इसको कॉल करना है कि ये जो नीचे वाला मेथड बना हुआ है इसको कॉल करना है, क्योंकि कोई भी डिफरेंट चीज़ इन मेथड के पास है ही नहीं, तो वो कॉल ही नहीं कर पाएगा। तो इसी को हम बोलते हैं method signature should be same, method signature should be different in a in a one class. मतलब अभी अब जो रूल हमारा है वो क्या होता है, in a single class, in a single class methods with same signature is not possible, ठीक है। तो इसका मतलब यही हो गया कि methods with same name in a single class class is not possible. तो इस इसको अगर हम कोड से एक बार करके देख कोड में एक बार देखते हैं तो लेट सपोज हमारे पास यहाँ पर एक टेस्ट क्लास है, इस टेस्ट क्लास क्लास के पास एक मेथड है public void M one of I N T A, ठीक है, और एक यहाँ पर एक और मेथड है public void M one of I N T A, ठीक है। अब यहाँ पर हम लिख रहे हैं इसके अंदर फर्स्ट एम वन मेथड और यहाँ पर हम लिख रहे हैं सेकंड एम वन मेथड, ठीक है। अब let suppose हम अगर टेस्ट क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, test T equals to new test, और अगर हम टी डॉट एम वन को कॉल कर रहे हैं और यहाँ से टेन पास कर रहे हैं, ठीक है, तो इस केस में आप ये देखो कि ये जो टी डॉट एम वन हमने कॉल किया तो जे वी एम जो आए, जब जे वी एम आएगा वो ये देखेगा कि हमें एम वन मेथड कॉल करना है जो कि टेस्ट क्लास के अंदर लिखा गया है। तो टेस्ट क्लास के अंदर जब वो देखेगा कि यहाँ पर तो दो एम वन मेथड लिखे गए हैं, तो वो देखेगा चलो अच्छा दो एम वन मेथड लिखे गए हैं, तो हम ये देखते हैं कि कौन से पैरामीटर वाले एम वन मेथड को कॉल करना है। वो देखेगा कि यहाँ पर तो हमें जो है एक पैरामीटर दिया गया है, तो हमें वो वाले मेथड को कॉल करना चाहिए जिसके पास एक पैरामीटर है। फिर जे वी एम देखेगा कि अरे यहाँ पर तो दोनों मेथड्स ऐसे हैं जिनके पास एक ही पैरामीटर है, तब वो देखेगा चलो अच्छा ठीक है, हमें क्या कहते हैं किसको अब उस मेथड को कॉल करना है जिसका रिटर्न टाइप एग्जैक्टली यहाँ पर जो हमको प्रोवाइड किया गया है उसी उसी रिटर्न टाइप वाले मेथड को कॉल करेंगे, उसी पैरामीटर टाइप वाले मेथड को कॉल करेंगे। तो वो देखेगा यहाँ पर हमें इंट टाइप का डेटा पास किया गया है। फिर वो देखेगा कि यहाँ पर जो मेथड लिखे गए हैं उनके पास जो पैरामीटर है वो भी इंट टाइप का है, तो वो समझ नहीं पाएगा कि कौन से मेथड को कॉल करना है, क्योंकि दोनों मेथड्स के नाम भी सेम है, एम वन एम वन, दोनों मेथड्स के पास जो पैरामीटर्स हैं जिस टाइप के हैं वो भी एग्जैक्टली सेम है, और क्वांटिटी जो है पैरामीटर्स की, मतलब एक क्वांटिटी यहाँ पर है दोनों पैरामीटर मेथड्स के पास, वो भी एग्जैक्टली सेम है। तो यहाँ पर जे वी एम के लिए ये चीज़ डिफ्रेंशिएट करना बहुत मुश्किल हो जाए मुश्किल हो जाएगा। तो इसको इसीलिए कहा जाता है कि एक क्लास के अंदर एक क्लास के अंदर सेम सिग्नेचर के दो मेथड्स नहीं रह सकते हैं। तो अब अब मेथड का सिग्नेचर कैसे डिफरेंट किया जाए, या तो दोनों मेथड्स का नाम चेंज कर दो, देखो तुरंत तुरंत एरर चली गई, एम टू अब यहाँ पर हो गया, ठीक है, ये एम वन है ये एम टू है। तो अब जे वी एम सीधा समझ जाएगा कि यार हमें टेस्ट क्लास के अंदर एम वन वाला मेथड कॉल करना है, ठीक है, एम वन वाला मेथड कॉल करना है, तो वो एम वन वाले मेथड को सिंपली कॉल कर देगा क्योंकि नाम ही अलग है। अब let suppose दोनों मेथड का नाम अगर सेम है तो वो देखेगा कि यार दोनों मेथड के पास सेम नाम है, सेम टाइप ऑफ पैरामीटर हैं और सेम नंबर के पैरामीटर्स हैं, तो वो कैसे डिफ्रेंशिएट करेगा। तो या तो यहाँ पर नंबर ऑफ पैरामीटर्स डिफरेंट कर दो, मतलब यहाँ पर दो पैरामीटर कर दो और ऊपर वाले मेथड के पास एक पैरामीटर है, तो वो समझ जाएगा कि ठीक है यार हमें जो एम वन मेथड कॉल करना है वो वाला करना है कॉल जिसके पास एक ही पैरामीटर है, I N T A मतलब, तो वो उस एम वन मेथड को कॉल कर लेगा। अब अगर मान लो हम अगर number of parameters exactly same रखते हैं, ठीक है। तो फिर से वो डिफरेंशिएट नहीं कर पाएगा क्योंकि दोनों के पास सेम नाम है और नंबर ऑफ पैरामीटर्स भी सेम है और उनका टाइप भी सेम है। तो फिर हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर फ्लोट लिखना पड़ेगा। मतलब फॉर एग्जांपल हमें यहाँ पर किसी दूसरे टाइम का रिटर्न पैरामीटर टाइप रखना पड़ेगा। मतलब फर्स्ट वाले मेथड के पास इंट टाइप का पैरामीटर है और सेकंड वाले मेथड के पास फ्लोट टाइप का पैरामीटर है। तो अब यहाँ से जब फिर से जे वी एम आएगा तो वो देखेगा कि यार हमें वो एम वन मेथड कॉल करना है जिसके पास इंट टाइप का पैरामीटर है, तो वो उसको कॉल कर लेगा। अब जब मान लो हम यहाँ पर टेन पॉइंट फोर एफ लिखते हैं, ठीक है, तो वो ये देखेगा कि यार हमारे पास अब हमें फ्लोट टाइप का जो है मेथड कॉल करना है। अब यहाँ पर हमने एफ क्यों लिखा, ये बहुत सिंपल सी चीज़ है java की। अगर हम कोई भी फ्लोटिंग पॉइंट नंबर लिखते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट वो डबल टाइप का होता है, ठीक है। तो हमको कॉल यहाँ पर डबल टाइप का तो कोई डेट वो है नहीं पैरामीटर, तो इसलिए हमें फ्लोट लगाना ही पड़ेगा, यहाँ पर एफ लिखना पड़ेगा, स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि ये फ्लोट टाइप का है। तो ये सिंपल सी चीज़ थी method signature के ऊपर। और ये यहाँ पर जो एग्जांपल दिया हुआ है वो एग्जैक्टली वही दिया गया है जो अभी तक हमने समझाया है। और what is method signature, इसका भी ये जो यहाँ पर एग्जांपल दिया गया है वो एग्जैक्टली वही है जिसकी हमने अभी बात करी है। तो यही सिंपल सी चीज़ थी method signature के ऊपर, जिसमें हमने क्या देखा कि method signature पहली बात तो होता क्या है। method signature जो होता है वो हमारा क्या होता है, method name plus type of parameter plus quantity of parameter. मतलब मेथड का नाम क्या है, ठीक है, और type of parameter, method method का जो पैरामीटर है उसका टाइप क्या है और उस मेथड के पास कितने पैरामीटर हैं, मतलब क्वांटिटी कितनी है उस पैरामीटर की, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आई हो और method signature क्या होता है वो समझ में आया हो, और ये रूल समझ में आया हो कि in a single class in a single class method with same signature is not possible, ठीक है। सेम सिग्नेचर आपको हो सकता है, I hope कि समझ में आ गया हो कि सेम सिग्नेचर क्या होता है, वो यहाँ पर लिखा हुआ है method name plus type of parameter plus quantity of parameter. तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आई हो और अच्छी लगी हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then keep learning.